तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं सबकी फेवरेट पनीर भुर्जी और ये इतनी टेस्टी बनी है ना कि देखकर आपका भी मन करेगा कि हमें इसे खा लेना चाहिए फटाफट से, जल्दी से। तो चलिए आज इसे बनाते हैं मिलकर साथ में फटाफट पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी है। अगर घर में अचानक से गेस्ट आ जाएँ तो ये पनीर पनीर भुर्जी आप बहुत इजीली बहुत अच्छे से घर के सामान से ही आराम से बना सकते हो। टेस्टी है प्लेन भी खा सकते हो, पाव के साथ भी खा सकते हो और रोटी के साथ तो चलता ही चलता है तो बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो चलिए हम सब मिलके बनाते हैं बहुत टेस्टी पनीर भुर्जी। तो सबसे पहले हम उसके लिए कर लेते हैं हमारे प्याज को बारीक बारीक चॉप, क्योंकि इसमें पिसा हुआ पेस्ट डालने से टेस्ट अच्छा नहीं आता है। हमें बारीक बारीक चॉप करके डालेंगे तो ही एकदम अमृतसरी पनीर भुर्जी वाला टेस्ट आएगा, जो कि बहुत टेस्टी होता है। तो बस वही किया मैंने, पहले बारीक बारीक प्याज को चॉप कर लिया और उसके बाद टमाटो को। टमाटो को थोड़ी प्यूरी डालेंगे और थोड़ा चॉप करके डालेंगे, क्योंकि मेरे यहाँ पे कि सबको ना वो टमाटो के जो छिलके निकलते हैं वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो मैं आधा चॉप करके डालूँगी और आधा जो मतलब दो टमाटर हैं उनकी प्यूरी बना के डालूँगी। तो बस मैंने बिल्कुल बारीक बारीक दोनों चीज़ों को चॉप कर लिया है और अब शुरू करते हैं हम हमारी बाकी की प्रोसेस। तो ये देखिए मैंने पनीर रात को ही बना के रख दिया था। घर का बनाते हैं ना तो कुछ अलग ही टेस्ट आता है। आप मार्केट से भी ला सकते हैं और अमूल का भी फ्रेश मिलता है वो भी, बट अगर घर पे बनाते हैं ना तो कुछ अलग ही बनता है। देखिए कितना फ्रेश पनीर बनके तैयार हुआ है, अलग ही लग रहा है और ये बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छा बनता है। रात को आप बना के रख दीजिए और सुबह इसे फ्रिज में रख दीजिए, मतलब रात से सुबह तक फ्रिज में रखा रहने दीजिए। देखिए कितना टाइट बना है और एकदम मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो बस अब हम शुरू करते हैं हमारी पनीर भुर्जी बनाना। ये मैंने एक चम्मच ऑयल में खूब सारा बटर डाल दिया है। ऑयल इसलिए डालना होता है कि हमारा बटर जले नहीं। अगर आप बटर में ऑयल नहीं डालेंगे ना तो वो पैन में जलने लगेगा, इसलिए थोड़ा सा उसमें अगर आप ऑयल मिला देते हैं तो वो सही होता है। अब हमने डाल दिया इसमें जीरा और थोड़ी सी हींग। हींग आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है।
बट जीरा तो डालना ही डालना है, जिससे अच्छा सा फ्लेवर निकल के आता है बटर के साथ में जीरे का। तो ये देखिए मेरा जीरा अच्छे से तड़का लग चुका है और अब इसमें डाल देंगे प्याज, अदरक और लहसुन। ये सब मैंने दरदरा करके रखा था, प्याज के साथ में ही डाल दिया, जिससे इसे हल्का सा गोल्डन हमें फ्राई करना है। तो ये बहुत अच्छा सा बनके तैयार हो जाए और जलाना नहीं है और बहुत डार्क नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा, क्योंकि जो पनीर भुर्जी होती है ना, इसका अंदर से जो फ्लेवर आता है, ऊपर से स्पाइसी होती है, बट अंदर से जब खाने के बाद फ्लेवर आता है ना, वो थोड़ा मीठा मीठा सा आता है, तब भी वो अच्छी लगती है। इसीलिए प्याज को बिल्कुल हल्का सा आपको इसे सिर्फ गोल्डन फ्राई करना है और गोल्डन फ्राई करके अब इसमें हम डालेंगे हमारे सारे मसाले जो हम इसमें डालने वाले हैं, जैसे कि धनिया, मिर्ची, नमक और चाट मसाला, ये सब जो भी आप डालें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये कोई डिसाइडेड नहीं है कि कितना डालना है, ये कम ज़्यादा आप कर सकते हो। मेरे यहाँ पे थोड़ा कम चलता है मिर्च मसाला, तो मैं कम ही यूज़ करती हूँ। आप अगर स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें खूब सारा भर के डाल सकते हैं, जितना आपको लगे कि हम ज़्यादा खाना चाहते हैं तो उतना डाल सकते हैं। ये देखिए अब मेरा प्याज और मसाले दोनों अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे हमारे टमाटर जो हमने काट रखे थे, और साथ में मैंने छोटे-छोटे पनीर के पीसेस भी काट रखे थे। ये भी कंपलसरी नहीं है, आप अगर सारा पनीर हाथों से मैश कर कर ही डालना चाहते हैं तो मैश किया हुआ पनीर ही डाल सकते हैं, बट छोटे-छोटे पीसेस में पनीर डालते हैं ना तो थोड़ा बीच-बीच में उसका जो टेस्ट आता है ना वो और भी अच्छा लगता है खाने के लिए। तो मैं इस तरह से जब भी पनीर भुर्जी बनाती हूँ एकदम बारीक टमाटर और प्याज के साइज़ में ही पनीर के छोटे-छोटे पीसेस कर कर भी उसे डालती हूँ। तो एक बहुत अच्छा सा जब हम इसे खाते हैं तो मुँह में फ्लेवर आता है, हाँ ये पनीर तो बहुत अच्छा लगता है। बस अब ये हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी मेरी टमाटर की प्यूरी। मैंने जैसा शुरू में ही बताया था कि मैं पूरा टमाटर काट के नहीं डालती हूँ, क्योंकि उसमें फिर वो उसके छिलके वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। मैं आधी प्यूरी बनाती हूँ और आधा उसमें पीसेस करके चॉप करके डालती हूँ, जितना बारीक मुझसे हो सके, आपसे जितना बारीक हो सके आप कर सकते हैं या फिर चॉपर में भी कर सकते हैं तो एकदम बारीक चॉप हो जाएगा। तो अब इसे थोड़ी देर के लिए हमने छोड़ दिया था, दो मिनट, तीन मिनट के लिए, जिससे ऑयल और मसाला दोनों सेपरेट हो जाए और अच्छे तरीके से जो हमने टमाटर की प्यूरी डाली थी, टमाटर डाले थे, वो अच्छे तरीके से सब चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएँ। तो ये देखिए, आपको देखकर ही समझ में आ रहा होगा कि इसमें मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब मैं अपना बाकी बचा हुआ पनीर इसमें हाथों से मैश करके डालेंगे। पीसना नहीं है, हाथों से मैश कर कर ही डालना है, जिससे उसका जो मीठापन है, उसके जो फ्लेवर है पनीर के साथ मसाले के, आपको वो भी समझ में आए कि खाते समय कि हाँ इसमें पनीर डला हुआ है, थोड़ा मीठा मीठा सा फ्लेवर खुद ब खुद निकल के आएगा। तो बस उसे हाथों से तोड़कर डालें, वही अच्छा है। आप चाहें तो उसे कस के भी।